तो Newton's law of motion में सबसे पहले बात समझिए कि किसी भी पार्टिकल का जो स्टेट हम डिफाइन करते हैं वो दो तरीके से डिफाइन करते हैं। पहला होता है स्टेट ऑफ रेस्ट और दूसरा होता है state of uniform motion. State of rest मतलब ऑब्जेक्ट की उसकी वेलोसिटी जीरो होगी। स्टेट ऑफ यूनिफॉर्म मोशन मतलब वेलोसिटी कांस्टेंट होगी। वेलोसिटी कांस्टेंट मतलब क्या कांस्टेंट? स्पीड की डायरेक्शन दोनों। अगर हमें इस लाइन पर फोर्स देखना है, ये एंगल हमें देखना है, तो इसका बेस हो गया 30 का और ये हो गया 40 का। इसको हम यहां पे शिफ्ट कर सकते हैं और ये आपका रिजल्टेंट, तो ये आपका आ गया अल्फा। अल्फा 53 डिग्री होगा। मान लो कि ए एक्सेलरेशन से ऊपर जाता है तो ये 2 इंटू टी बराबर यहां पे टू टी इंटू ए आएगा। टू टी से टू टू कट गया, ए बराबर 1 मीटर पर सेकंड, ये आंसर। अब हम चलते हैं कहां? हम चलते हैं Newton's law of motion में। Newton's law of motion में चलते हैं, ठीक है। आइए साहब, चले, तैयार हो? हैं? तैयार हो? अरे वाह यार, तैयार है, आओ। तो Newton's law of motion में सबसे पहले बात समझिए कि किसी भी पार्टिकल का जो स्टेट हम डिफाइन करते हैं वो दो तरीके से डिफाइन करते हैं। पहला होता है स्टेट ऑफ रेस्ट और दूसरा होता है state of uniform motion. State of rest मतलब ऑब्जेक्ट की उसकी वेलोसिटी जीरो होगी। स्टेट ऑफ यूनिफॉर्म मोशन मतलब वेलोसिटी कांस्टेंट होगी। वेलोसिटी कांस्टेंट मतलब क्या कांस्टेंट? स्पीड की डायरेक्शन दोनों। और इस जब स्टेट में पार्टिकल होता है तो हम कहते हैं ये नेचुरल स्टेट है। इस स्टेट में उस पर जो नेट फोर्स लग रहा होगा वो जीरो लग रहा होगा। नेट फोर्स क्या लग रहा होगा पार्टिकल पर? जीरो लग रहा होगा। नेट फोर्स जीरो लग रहा होगा। तो कर लेना डिनर, किसने मना किया है? डिनर है, डिनर, डिनर में खाएगा बसिया भात और उसको कहता है डिनर। रामलाल, बसिया भात और बैगन का चोखा से ज्यादा कुछ नसीब हुआ है तुम्हें? पढ़ ले ढंग का, तभी ढंग के कॉलेज में जाएगा। फिर ढंग के कॉलेज में ना बढ़िया एकदम ब्रेकफास्ट मिलता है, फिर बढ़िया लंच और बढ़िया डिनर मिलता है। डिनर के नाम पे बसिया भात से ज्यादा तुमको कुछ आज तक मिला नहीं। डिनर करेंगे, चिकन डिनर। शकल तुम्हारी बसिया भात वाली है, चिकन डिनर करेंगे। सुनो ध्यान से, मैं तुम्हें बताता हूं। जब मैं कॉलेज में गया था ना, तो मैं पहले 4 महीने तक एकदम सुबह उठता था 7:45 में, क्योंकि 8 बजे नाश्ता मिलता था। 8 बजे भाग के जाता था मैं, ऐसे ही बिना ब्रश किए हुए, बिना फ्रेश हुए हुए जाके बैठ जाता था, दबा के खाता था फ्रूट्स, ऑमलेट और क्या क्या मिलता था, ब्रेड ऑमलेट, आलू पराठा, पनीर पराठा, सैलेड, फिर उसमें स्प्राउट्स, फिर उसमें पता नहीं क्या क्या मिलता था सुबह सुबह, और बहुत सारी चीजें तो दबा के खाता था। पहले 4 महीने तक मैंने कुछ नहीं किया, खाया और सोया।
बढ़िया ब्रेकफास्ट मिलता जिसमें तुमको आलू पराठा, पनीर पराठा, ब्रेड, सैंडविच, टोस्ट, दूध, दलिया, स्प्राउट्स, कॉर्नफ्लेक्स सब मिलता था। तो मैं जाता था उठ के सीधा और बैठ जाता था पहले टेबल पे, क्योंकि जितना जल्दी जाओगे फ्रेश फ्रेश सब कुछ मिलेगा, बाद में थोड़ा बहुत कम हो जाता था। एप्पल, बनाना सब दबा के खाता था। फिर फिर खा के सवा आठ में सो जाता था। फिर उठता था मैं बारह बजे, फिर बारह बजे तैयार होता था, मुंह हाथ मुंह धोता था, फ्रेश होता था, फिर एक बजे लंच करता था दबा के, फिर फिर आके दो बजे ढाई बजे सो जाता था। फिर उठता था चार बजे, फिर चार बजे टी ब्रेक होता था, फिर चाय पीता था, नाश्ता करता था, फिर रात में खाना खाता था। भाई साहब गर्दा गर्दा उड़ा दिया था। मैं जाना जाता था वहां पे खाना खाने के लिए, क्योंकि ना घर में वैसा खाना मिला कभी और ना ही हाँ तो बाहर रहते थे कभी, थोड़ा बहुत पढ़ाई किया तो खाना बना के खाने में तो दिक्कत होती थी। तो भाई कॉलेज में ऐसा खाना मिलता है तो कम से कम बसिया भात से तो छुटकारा मिलेगा तुम्हें, डिनर करेगा। और नहीं तो क्या, बसिया भात से ज्यादा आज तक नसीब हुआ नहीं, डिनर ब्रेक करेंगे। चलो और ध्यान से सुनो एक और इंपॉर्टेंट बात, क्या यहां भी जब हम इक्विलिब्रियम की बात करते हैं तो मेरे से भी पीपीएल में सवाल पूछा गया था कि इक्विलिब्रियम का मतलब क्या होता है। इक्विलिब्रियम का मतलब रेस्ट होता है, इक्विलिब्रियम का मतलब जीरो एक्सेलरेशन होता है, कि इक्विलिब्रियम का मतलब नेट फोर्स होता है, या ये दोनों होगा? बताओ। इक्विलिब्रियम का मतलब रेस्ट होगा, इक्विलिब्रियम का मतलब कांस्टेंट वेलोसिटी होगा, सॉरी ये बताओ इक्विलिब्रियम का मतलब क्या होगा? रेस्ट होगा, एक्सेलरेशन जीरो होगा कि नेट फोर्स जीरो होगा, क्या होगा? इक्विलिब्रियम का असली मतलब क्या होगा कि लास्ट वाला दोनों होगा। तो ध्यान से देखो, ये नहीं होगा क्योंकि वेरिएबल मास सिस्टम भी तो कोई चीज होता है, ये नहीं होगा। इक्विलिब्रियम का मतलब होगा नेट फोर्स जीरो, और नेट फोर्स भी बेटा दोनों डायरेक्शन में अलग अलग देखते हैं। दोनों डायरेक्शन में अलग अलग देखने का मतलब है कि अगर x में फोर्स जीरो है तो x का एक्सेलरेशन जीरो होगा, y का हम नहीं जानते, मेरे से मत पूछो ना, हमको नहीं पता है, हमसे मत पूछो ना। Y में अगर नेट फोर्स जीरो तो y का एक्सेलरेशन जीरो होगा, x का हमको नहीं पता है, हमसे मत पूछो ना। भाई यहां भी अपना अपना काम होता है, x में अलग y में अलग, x में अलग y में अलग। समझ में आया? हाँ, once a dash is always a dash, yes because you are very much dash. Lami's theorem हमेशा याद रखना, हालांकि वेक्टर में पढ़ते हैं लेकिन यहां पे ध्यान देना, अगर किसी पार्टिकल पर तीन फोर्स लग रहा है और तीनों फोर्स की जगह पे उस पर नेट फोर्स जीरो है, तीनों फोर्स का नेट वैल्यू जीरो है, तो याद रखना F1 vector F1 force बटा F1 जो एंगल नहीं बना रहा साइन अल्फा, F2 बटा F2 जो एंगल नहीं बना रहा साइन बीटा, F3 F गायब कर दिया, F3 बटा साइन गामा। देखो F1 बटा साइन अल्फा, F2 बटा साइन बीटा, F3 बटा साइन गामा, ये हमेशा याद रखेंगे। अब एक तड़कता भड़कता जोरदार सवाल आ गया, अगर ये इक्विलिब्रियम में है, क्या है ये इक्विलिब्रियम में है, तो इस थीटा की वैल्यू बताइए। भाई साहब जोरदार सवाल, कैसे करोगे बताओ। सर ये दोनों रेस्ट में है तो इस थीटा की वैल्यू पूछिए। हाँ, तो सबसे पहली बात इतना ध्यान रखो कि इस पर जो mg लग रहा है वो 40 न्यूटन का लगेगा। हाँ सर, तो यहाँ पर टेंशन 40 होगा, तो यहाँ भी टेंशन 40 होगा, ठीक है। ये 3 केजी का है तो इस पर टेंशन नीचे mg 30 होगा, तो यहाँ पे भी टेंशन तुम्हारा 30 होगा। तो सर हो गया ना। अगर हमें इस लाइन पर फोर्स देखना है, ये एंगल हमें देखना है, तो इसका बेस हो गया 30 का और ये हो गया 40 का, इसको हम यहाँ पे शिफ्ट कर सकते हैं और ये आपका रिजल्टेंट, तो ये आपका आ गया अल्फा, अल्फा 53 डिग्री होगा। यहाँ हम लिख सकते हैं tan alpha is equal to perpendicular 40 base 30, vertical से ही पूछा है ना, यहां से पूछा है, तो इसका ये परपेंडिकुलर और ये बेस 4/3, tan इनवर्स 4/3। थर्ड, दूसरा नहीं आएगा बेटा, दूसरा नहीं आएगा, थर्ड आएगा बेटा। ये सवाल बढ़िया है, जेईई मेन 2022 का है, करो तो देखते हैं। बढ़िया सवाल है बेटा, सवाल में लैंग्वेज का भी खेल है और फिर अंडरस्टैंडिंग का भी खेल है। देखते हैं कितने बच्चे कर पाते हैं इसको, देखते हैं भाई कितने बच्चे कर पाते हैं इसको। करिए एक बार, समझिए, देखते हैं, समझिए जरा इसको, क्या सवाल है। सवाल कह रहा है कि 5 न्यूटन आगे लग रहा है, 6 न्यूटन पीछे लग रहा है, तो मैं कह सकता हूं 1 न्यूटन पीछे लगा, 7 ऊपर 8 नीचे, मतलब 1 न्यूटन इधर, तो रिजल्टेंट हो जाएगा 1/√2, एक एक का सम 1/√2। अब बोला कि इसको रेस्ट में रखना है, तो मुझे 1/√2 न्यूटन फोर्स आगे लगाना पड़ेगा, यहां से 45 डिग्री पर। बताओ क्या होगा, net positive X axis, then what angle with the positive X axis, positive axis से कितना फोर्स किधर लगाऊंगा, तो पहला आंसर आएगा, दूसरा नहीं आएगा। दूसरा कह रहे हैं रूट टू एक सौ पैंतीस डिग्री पे, नहीं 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 बेटा, ये तुम्हारा 8 है, ये 7 है, तो नीचे 1, ये 6 है, ये 5 है, तो पीछे 1, ये 1, ये 1, तो ये रूट टू आ गया। अब ये रूट टू आ गया तो नेट फोर्स आप इधर लगाएंगे ना, ये, ये इधर लगाएंगे ना आप नेट फोर्स, ताकि ये ट्रांसलेट ना करे। सवाल एक बार समझाते हैं। If a free body diagram shown in a figure, the four force are applied in the x and y direction. What additional force must be applied and what angle with the positive x axis so that net acceleration of the body is zero? मतलब नेट फोर्स हमें जीरो करना है, तो जितना नेट फोर्स इसका इधर लग रहा है उसके अपोजिट में उतना ही फोर्स लगा देंगे। ये 45 पे लगेगा क्योंकि 1 और 1 का नेट रिजल्टेंट बीच में आएगा, तो 45 पे रूट टू न्यूटन फोर्स लगाएंगे। बताओ समझ में आया? बढ़िया सवाल था कि नहीं था? neet 2019 में कुछ ऐसा ही सवाल पूछा है, ध्यान से देखिए। ये कह रहा है कि तीन फोर्स है, नहीं, particle moving with velocity v acted by the three force, हाँ फोर्स लग रहा है, by the three vector P Q R. पहला फोर्स है ये पी, जहां पे पहला फोर्स खत्म है वहां से दूसरा फोर्स, नहीं पहला फोर्स आर, दूसरा फोर्स पी और तीसरा फोर्स क्यू। अब बोल रहा है ये पार्टिकल कांस्टेंट वेलोसिटी से चलता रहेगा कि उसकी वेलोसिटी बढ़ेगी कि घटेगी। ध्यान देना, ट्रायंगल ऑफ वेक्टर एडिशन क्या कहता है, ये फोर्स इधर लग गया आर, ये फोर्स इधर लग गया पी और ये फोर्स इधर लग गया बेटा क्यू। तो नेट फोर्स क्या होगा इसका? जीरो। क्यों? क्योंकि दो से ज्यादा वेक्टर को ऐड करना हो तो इसी तरह से ऐड करते हैं, पहला वेक्टर जहां पे खत्म हुआ दूसरा शुरू करते हैं, दूसरा जहां पे खत्म हुआ से तीसरा शुरू करते हैं और पहले के टेल से तीसरे के हेड को मिलाते हैं, तो रिजल्टेंट जीरो आ रहा, तो नेट फोर्स आपका क्या हो जाएगा यहां पर? जीरो हो जाएगा। क्लियर है ये बात? फिर से एक बढ़िया सवाल करेंगे बेटा, ये सवाल करिए। देखिए, man of mass 60 kg standing on the ground and holding a string passes over the system of ideal pulley. A mass of 10 kg hanging over a light pulley such that 10 kg hanging over a light pulley such, such that the system is in equilibrium. Then force exerted by the ground on the man. Ground और मैन के बीच में नॉर्मल रिएक्शन कितना लग रहा है ये पूछे। बहुत बढ़िया सवाल है। ये रेस्ट में है तो सुनो, ये अगर रेस्ट में है तो इस पर नीचे mg लग रहा होगा, तो इसका टेंशन फोर्स mg के मतलब 10 न्यूटन के बराबर आएगा। यहां पे 10 न्यूटन, यहां पे 10 न्यूटन, तो ये हो जाएगा बेटा 20 न्यूटन। ये ऊपर 20 न्यूटन, तो मैन पर 20 न्यूटन ऊपर लग रहा है फोर्स। अरे भाई रस्सी पर इस पॉइंट में ऊपर ही तो लगाओगे, मतलब रस्सी को आदमी नीचे खींचेगा तो रस्सी आदमी को कहां खींचेगा? ऊपर। और इस पर नीचे 60 न्यूटन एमजी, तो नॉर्मल ऊपर कितना होना चाहिए? और 40 न्यूटन, 40 जी एमजी के टर्म्स में दिया है, जहां पे जी एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी बता रहा है। क्या होगा आंसर? 40 जी। क्लियर है क्या बेटा ये बात? नेक्स्ट सवाल देखिए, ये neet 2013 का सवाल है। ये सवाल कुछ ऐसा है कि three block with masses m, 2m and 3m are connected by the string as shown in the figure. After upward force, after upward force F is applied on the block, इस ब्लॉक पे F फोर्स ऊपर लगा है, the mass move upward at a constant speed. ये किस स्पीड से जा रहा बेटा? कांस्टेंट स्पीड से जा रहा। Then what is the net force on the block of mass 2m? एक बात बताओ, कोई भी सिस्टम अगर कांस्टेंट वेलोसिटी से जा रहा होता है तो चाहे वो वर्टिकल जा रहा हो, हॉरिजॉन्टल जा रहा हो, अगर उसकी वेलोसिटी कांस्टेंट है और मास भी वेरी नहीं कर रहा, अब इसका मास थोड़ी ना बदल रहा, मास भी कांस्टेंट है, तो उसका एक्सेलरेशन क्या हो जाएगा? जीरो। तो उस पर नेट फोर्स कितना लग रहा होगा? जीरो। नेट फोर्स की बात की, ऐसा नहीं कि इस पे एमजी नहीं लगेगा, टेंशन नहीं लगेगा, लेकिन अगर ये कांस्टेंट वेलोसिटी से जा रहा तो उस पर नेट फोर्स की जो वैल्यू होगी बेटा वो जीरो होगी। आइए बात करते हैं मोमेंटम के बारे में। मोमेंटम होता है एमबी वेक्टर।
मोमेंटम एक वेक्टर फिजिकल क्वांटिटी, इसका डायरेक्शन वेलोसिटी के अलोंग होता है, इसका यूनिट होता है केजी मीटर पर सेकंड, ये आप जानते हैं। अगर कोई ऑब्जेक्ट जिस स्पीड से जा रहा उसी स्पीड से रिबाउंड हो जाए तो उसमें magnitude of change in momentum कितना आता है? 2 mu। Magnitude of change in momentum. अगर कोई ऑब्जेक्ट you से जा रहा और 90 डिग्री पर यू से चला जाए तो magnitude of change in momentum क्या होगा? Root two M U. अगर कोई ऑब्जेक्ट इधर आ रहा, ठीक है, इनिशियल डायरेक्शन ऑफ मोशन से 60 डिग्री पर चला गया, कितने पे चला गया? 60 डिग्री, तो चेंज इन मैग्नीट्यूड क्या हो जाएगा? डेल्टा पी बोलो, डेल्टा पी बोलो, या एम यू ही हो जाएगा? क्या बात कर रहे हो सर, क्या बात कर रहे हो सर? हाँ, अगर कोई ऑब्जेक्ट you speed से चल रहा और कहीं पे कोलिजन के बाद वो 60 डिग्री पे चला गया इनिशियल वेलोसिटी वेक्टर से, तो इसका magnitude of change in momentum क्या होगा? एमयू की रूट थ्री एमयू। मैं शायद गलत कर गया, एमयू की रूट थ्री एमयू, एमयू की रूट थ्री एमयू। बताओ, अगर कोई ऑब्जेक्ट you से जा रहा, कोलिजन के बाद इनिशियल डायरेक्शन ऑफ मोशन से 60 डिग्री पर डेविएट हो गया, इनिशियल डायरेक्शन ऑफ मोशन से 60 डिग्री पर डेविएट हो गया, तो इसका चेंज इन मोमेंटम क्या होगा? एमयू की रूट थ्री एमयू। याद रखना बेटा, ये रूट थ्री एमयू नहीं एमयू ही होगा। क्यों? क्योंकि हमें चेंज इन मोमेंटम निकालना है। ये फाइनल मोमेंटम और ये इनिशियल मोमेंटम दोनों के बीच में 60 डिग्री एंगल है, तो वेक्टर सब्ट्रैक्शन 60 डिग्री के सेम मैग्नीट्यूड का, वेक्टर सब्ट्रैक्शन 60 डिग्री पे सेम मैग्नीट्यूड का आता है। और भाई इस पर बेस सवाल भी पूछते हैं, एआईपीएमटी 2011 में सवाल है एक, a body of mass m hit normally at the right with the velocity v and bounce back with the same velocity, then impulse experienced by the body. Impulse मतलब change in momentum, impulse का मतलब होता है बेटा चेंज इन मोमेंटम। बताओ क्या होगा? M root two M B. अगर मान लो एमबी से गया और टकरा के रुक गया तो चेंज इन मोमेंटम क्या होगा? एमबी। ये रिबाउंड हो गया उसी स्पीड से, तो क्या आंसर होगा? टू एमबी। क्या आंसर होगा? Two MB. ये neet 2016 में सवाल पूछा है। क्या? देखो, जब भी इस तरह का सवाल हो ना, सबसे पहले मुझे ये बताओ, ये एम मास का ऑब्जेक्ट वी वेलोसिटी से ऐसे जा रहा, ठीक है, 60 डिग्री का एंगल इधर से बना रहा नॉर्मल से, तो क्या मैं ये लाइन जो प्लॉट करूंगा ये 60 डिग्री एंगल है, इस एक्स एक्सिस 60 है, तो क्या ये भी 60 होगा? हाँ सर। अब मुझे बताओ ये जो वी वेलोसिटी से जा रहा है उसका एक्स कंपोनेंट कितना होगा? V cos 60, and Y component कितना होगा? V sin 60। अब एक छोटा सवाल बस इतना बताओ कि ये बॉल किस स्पीड से जाके टकराएगा? V sin 60 से, v cos 60 से कि v से? ये बॉल किस स्पीड से जाके टकराएगा? V sin 60 से, v cos 60 से या v से?
मतलब मैं तो सिर्फ इतना पूछ रहा हूं किस वेलोसिटी से जाके टकराएगा, बस इतना बता दो। V sin 60 से, v cos 60 से कि v से? सर देखो v से तो पैरेलल चला, इससे तो कोलिजन होगा नहीं, v cos 60 से होगा। तो चेंज इन मोमेंटम पूछा है क्या? वैल्यू ऑफ इंपल्स मतलब change in momentum, change in momentum होगा टू एम बी cos 60। क्यों? क्योंकि जिस स्पीड से टकराया उसी स्पीड से कोलिजन होगा और उसी स्पीड से रिबाउंड होगा, मतलब v cos 60 से ही रिबाउंड होगा। तो 2 मास की वैल्यू m, v cos 60 की वैल्यू हाफ होती है, 2 से 2 कटेगा, mb आएगा आंसर। क्या कह रहे हैं बच्चे? mb is your correct answer. बताओ मजा आया कि नहीं? अब चाहे जो भी सवाल हो, तुम दीवार की तरफ वेलोसिटी ले लेना और उसका डबल चेंज कर देना। क्यों? क्योंकि जिस स्पीड से टकराया उसी से रिबाउंड हुआ है, तो v cos 60 से टकराया है, v cos 60 से रिबाउंड होगा। ओ भाई साहब सर गजब, अरे भाई साहब जोरदार। इधर देखो, जब मैं न्यूटन सेकेंड लॉ की बात करता हूं तो न्यूटन सेकेंड लॉ साहब कहते हैं rate of change in momentum आपका फोर्स होता है। हाँ sir, rate of change in momentum force होता है। मोमेंटम को हम एम भी लिखेंगे और एम को कांस्टेंट निकाल लेंगे बाहर तो dv बाई dt होगा, या मैं वेलोसिटी को कांस्टेंट रखूं तो dm बाई dt होगा। तो एक्चुअल में फोर्स दो तरह का होता है, जब मास कांस्टेंट होता है m dv by dt, और जब मास वेरिएबल होगा तो v into dm by dt। अब रॉकेट उसी का केस है, वेरिएबल मास सिस्टम का। इस पर जो अपथ्रस्ट फोर्स लगता है वो लगता है u into dm by dt। देखो ये v into dm by dt है ना, u into dm by dt, ये रॉकेट पे अपथ्रस्ट फोर्स है। तो एक्सेलरेशन क्या हो जाएगा? अरे भाई एक्सेलरेशन होता है फोर्स बटा mass, force u into dm by dt बटा मास, तो बहुत आसान है। तो u dm by dt force बटा मास एम नॉट। तो माइनस जी क्यों किया? अरे भाई एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी में ही तो रॉकेट को उड़ाओगे। अगर ग्रेविटी फ्री स्पेस लिखते हो तो ये आंसर लिखो, ए नॉट बराबर फोर्स हो गया u into dm by dt बटा मास एम नॉट, ये लिखो, मुझे कोई आपत्ति नहीं है भाई साहब, अब लिखिए ये ग्रेविटी फ्री स्पेस में। लेकिन अगर ग्रेविटी है तो माइनस जी करोगे कि नहीं करोगे बताओ? हाँ देखो ग्रेविटी के वजह से माइनस जी किया, अगर ग्रेविटी फ्री स्पेस है तो फोर्स बटा मास एक्सेलरेशन आ गया, ये तो बहुत आसान है। और क्या बोल रहा हूं मैं, तो बहुत आसान है, फोर्स बटा मास एक्सेलरेशन आ गया, माइनस जी बस यहां से घटा दिया है मैंने। हाँ रॉकेट साइंस आ ही गया, हाँ रॉकेट साइंस आ गया। अच्छा यहां पे अगर टी टाइम के बाद एक्सेलरेशन पूछे तो, टी टाइम के बाद एक्सेलरेशन पूछे तो टी टाइम के बाद फोर्स तो डीएम बाई dt लगेगा, u into dm by dt लगेगा। अब टी टाइम के बाद मास लिख दो। देखो बेटा इनिशियल मास एम नॉट है, उसमें से कुछ मास बर्न हो जाएगा। अगर dm by dt rate से मास बर्न हो रहा है तो टी टाइम इतना मास बर्न होगा, इनिशियल माइनस टी टाइम का मास घटा दोगे ये आ जाएगा तुम्हारा। देखो इनिशियल मास में से कितना मास बर्न हुआ घटा दोगे, टी टाइम का मास आ जाएगा। तो फोर्स बटा मास एक्सेलरेशन आ गया, माइनस जी से सब्ट्रैक्ट कर दो, कितना आसान है।
Dynamics of connected body net force बटा नेट मास हम लोग लिखते हैं, ये तो आप जानते ही हो, कोई खास बात नहीं है। अब यहां पे सवाल कर लीजिए एक रॉकेट का फटाफट। क्या है सवाल? अब 5000 KG rocket set for the vertical firing, the exhaust speed is 800 meter per second. To give initial upward acceleration of 20 meter per second square, the amount of gas ejected per second needed per second to supply the needed thrust will be, ओ भाई साहब, acceleration बराबर u into dm by dt बटा m naught minus g, ये आएगा। A 20 दे दिया तो चलो 20 माइनस जी को उधर ले जाओगे तो प्लस जी की वैल्यू 10, u बताओ, u 800, dm by dt आपसे पूछा है बटा m naught की वैल्यू 5000 केजी आपको दिया है, तो डबल जीरो से ये डबल जीरो कटेगा, ये आएगा आपका 30 मल्टीप्लाई 50 बटा 8 is equal to D M by D T. यहां से पांच तिहाई पंद्रह, पंद्रह बटा आठ, पंद्रह बटा आठ हो जाएगा 1.8 समथिंग ना बेटा। भाई इतना पास पास कौन देता है यार आंसर, <laughs> डिवाइड कर लो आंसर आ जाएगा तुम्हारा। इतना पास पास आंसर कौन देता है यार, हैं बताओ? सच में डिवाइड करना पड़ेगा ऐसे तो, सच में डिवाइड करना पड़ेगा ऐसे तो यार। अच्छा, गन बुलेट सिस्टम याद रखिएगा कि गन बुलेट सिस्टम में जितना मोमेंटम गन को मिलता है उतना ही मोमेंटम बुलेट को मिलता है। अगर मोमेंटम सेम हो तो हम जानते हैं kinetic energy inversely proportional to mass. किसका मास कम है? बुलेट का मास कम है, बुलेट को काइनेटिक एनर्जी ज्यादा मिलेगा गन के रिस्पेक्ट। रिक्वायर्ड वेलोसिटी क्या हो जाएगा? इसका मोमेंटम बराबर इसका मोमेंटम, तो required velocity of gun is momentum of bullet बटा mass of gun. Force of gun याद रखिएगा एनएमयू, एनएमयू है N is the number of bullet per second, number of bullet, number of bullet per second, M is mass of bullet, U is the velocity of bullet. Mass of bullet, mass of bullet and velocity of bullet याद रखिएगा। फोर्स इज इक्वल टू होता है NMU, force is equal to होता है NMU, force is equal to होता है एनएमयू। क्या याद है ये बात? फोर्स इज इक्वल टू होता है एनएमयू। ये सवाल देखिए, in the figure, in the figure given below the position time graph of the particle of mass इतना केजी, इतना KG and so on, then impulse at t is equal to 2 second is, 2 second पे इंपल्स क्या होगा? तो बेटा ध्यान से सुनना, एग्जैक्टली 2 सेकंड पे तुम्हें चेंज इन मोमेंटम निकालना है। अब ये xt का ग्राफ दिया है तो xt के ग्राफ का स्लोप क्या होता है? जीरो, तो इसकी वेलोसिटी हो जाएगी जीरो। और यहां पे वेलोसिटी देखोगे तो इसकी वेलोसिटी हो जाएगा परपेंडिकुलर 4 बटा बेस 2, 4 बटा 2 मतलब 2 मीटर पर सेकंड। बताओ इनिशियल वेलोसिटी xt ग्राफ का स्लोप होगा और फाइनल वेलोसिटी xt ग्राफ का स्लोप ये जीरो हो गया। तो यहां पे तुम्हारा चेंज इन मोमेंटम जो होगा उसी को हम कहेंगे इंपल्स, और चेंज इन मोमेंटम हो जाएगा final momentum zero, initial momentum हो जाएगा मास इंटू वेलोसिटी। मास है तुम्हारा 0.1 मतलब एक बटा दस इंटू दो मतलब 0.2।
0.2 is your correct answer. बताओ समझ में आया कि नहीं आया? 0.2 इज योर करेक्ट आंसर। ये मैंने समझा दिया आपको, इसमें कोई खास बात नहीं है। देखो बेटा next, a body of mass 3 kg is rest, now a force इतना is applied on the object, then velocity of the object at t is equal to 3 second. तो 3 सेकंड पर ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी क्या होगी? घबराना नहीं है। सबसे पहले मुझे ये बताओ कि ये क्या दिया हुआ है, फोर्स, और यहां पे हमें मास पता है क्या? हाँ, तो फोर्स बटा मास एक्सेलरेशन हो जाएगा। ये फोर्स और ये मास, फोर्स बटा मास एक्सेलरेशन हो जाएगा। तो यहां से मास 3 से डिवाइड करोगे तो ये आ गया two T square I cap plus four by three T J cap. Simple सी बात है। अब मैं दोनों डायरेक्शन में क्यों देखूं? अगर मैं सिर्फ एक ही डायरेक्शन में सॉल्व करूं तो, और वाई में देखो सारे में ऑप्शन अलग अलग है, तो मैं वाई डायरेक्शन में ही मोमेंटम देखता हूं डायरेक्ट। <laughs> तो ए को मैं लिख सकता हूं dv by dt is equal to four बटा थ्री टी इंटू डी टी इधर चला जाएगा, तो dv is equal to four by three t into d t, integration कर दो तो फोर बाई थ्री आपका बाहर t square by two, time का लिमिट क्या दियो 3 सेकेंड, तो 0 से 3 रखोगे, 3 का होल स्क्वायर बोलो, 3 का होल स्क्वायर 9 मल्टीप्लाई 4 बटा 3 मल्टीप्लाई 2, 2 से कटेगा 2, 3 से कटेगा 3, 3 दूना 6, 6 जे कैप, ये आंसर आ जाएगा। अब यहां पे मैंने एक इंटेलिजेंटली कंसेप्ट यूज किया है, क्या यूज किया है बताओ, क्या यूज किया है? देखो बेटा सुनो ध्यान से, अगर मैं आई और जे दोनों सॉल्व करता तो थोड़ा लेंदी होता कि नहीं होता बताओ, बताओ लेंदी होता कि नहीं होता बताओ? हाँ सर होता। मैंने देखा कि एक्स में तो 3 ऑप्शन में 18 18 सेम है, मैंने वाई चेक किया तो वाई में तीन चारों ऑप्शन में अलग था, तो मैंने वाई कंपोनेंट से सॉल्व किया, वाई कंपोनेंट मेरा आ गया, हमने टिक कर दिया। कमेंट बॉक्स में आग लगा दो, ये समझ आया तो। तो इसीलिए हम कहते हैं, इसीलिए हम कहते हैं कि हमेशा ऑप्शन चेक किया करो, ऑप्शन देख के ही सवाल के सॉल्यूशन पे जाओ, ऑप्शन को देख के ही सवाल के सॉल्यूशन पे जाओ। भाई साहब ये JEE मेन का एक सवाल है, क्या सवाल है देखिए ध्यान से, JEE मेन का एक सवाल है, क्या सवाल देखिए भैया ध्यान से, मजा आ जाएगा। 2 केजी का ऑब्जेक्ट है, a block of metal weight 2 KG, वो तो दिया हुआ है 2 KG, resting on the frictionless plane, frictionless surface पर रेस्ट में है, ठीक है। As shown in a figure, it is struck by a jet releasing water at the rate 1 kg per second and at a speed of 10 meter per second. मतलब वाटर जेट से वेलोसिटी जा रहा है 10 मीटर पर सेकंड से एंड 1 kg पर सेकंड से मास रिलीज कर रहा है।
Then initial acceleration of the block will be, सबसे पहले बात सुनो, जब भी लिक्विड फ्लो कर रहा हो, जब भी लिक्विड फ्लो कर रहा हो तो वेरिएबल मास सिस्टम है, पर सेकंड मास यहां से निकल रहा है, तो v into D M by D T force लगेगा। वेलोसिटी बोलो कितना है सर 10, D M by D T बोलो कितना 1, तो 10 न्यूटन का फोर्स लग रहा। एसेलरेशन बराबर हो जाएगा फोर्स बटा ब्लॉक पे भी तो उतना ही फोर्स लगेगा, 5 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, ये आंसर आएगा। और देखो बेटा ये JEE मेन 2022 का सवाल है, तो ऐसे सवाल देख के डर जाओगे? बताओ, ऐसे सवाल देख के डर जाओगे कि हिम्मत करके सॉल्व करोगे? बता मेरे भाई, बता क्या है इसमें। वेरिएबल जेट वाला वेरिएबल मास सिस्टम होता है ना, वेरिएबल मास सिस्टम होता है ना। A cricketer catch a ball of 150 gram in इतना सेकेंड, मूविंग विथ स्पीड इतना, then hit experience a force, force is equal to nothing but change in momentum divided by total time taken. अब फाइनली उसका मोमेंटम जीरो हो जाएगा, कैच कर लिया। इनिशियल मोमेंटम क्या है, मास बोलो 150 बटा थाउजेंड इंटू वेलोसिटी 20, टाइम कितना लिया 0.1 सेकेंड, खत्म। ग्राम था इसलिए केजी में कन्वर्ट करने के लिए हमने ये लिखा, बहुत इजी है। न्यूटन थर्ड लॉ में याद रखना कि force always exist in pair and same nature के फोर्स लगते हैं। Action reaction force must of the same nature, ये मैंने आपको बताया हुआ है, फिर से मैं बता देता हूं कि देखो सेम टाइम पे डिफरेंट बॉडी पे डिफरेंट डायरेक्शन पे सेम मैग्नीट्यूड का अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स लगता है, है ना। वो जो फोर्स लगता है उसमें नेचर सेम होने चाहिए, मतलब नॉर्मल का रिएक्शन नॉर्मल ही होगा, नॉर्मल का रिएक्शन नॉर्मल होगा, ग्रेविटेशन का रिएक्शन ग्रेविटेशन होगा, टेंशन का रिएक्शन टेंशन होगा। इतना आपको ध्यान रखना है। ये सवाल देखिए साहब, फोर्स ऑफ 3 newton acts on a system of two block of mass 2 kg and 1 kg and shown in a figure, then contact force between the block. जब भी इस तरह का सवाल हो, सबसे पहले जब यहां पे 3 न्यूटन का धक्का मारोगे, ये दोनों साथ चलेगा अलग अलग चलेगा, और इधर से धक्का मारोगे दोनों साथ मिलके चलेगा। तो सिस्टम का नेट एसिलेशन पहले निकाल लिया करो। सिस्टम का नेट एसिलेशन आएगा नेट फोर्स बटा नेट मास, दोनों साथ चल रहे हैं, तो कॉमन एसिलेशन हो जाएगा 3 बटा 3 1 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। ये तो हम जानते हैं सर, कॉमन एसिलेशन आएगा 1 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। अब यहां पर ध्यान से देखो, अगर पैरेलल दो लाइन खींचोगे, आगे वाले पे आगे पीछे वाले पे पीछे फोर्स लगेगा। अब मुझे बताओ, अगर तुम इसका एफबीडी बनाओगे तो फोर्स बराबर ये मास और इसका एसिलरेशन 1, तो नॉर्मल रिएक्शन 1 न्यूटन का ही तो लगा यार, 1 न्यूटन का ही तो नॉर्मल रिएक्शन लगा। समझ में आया? चलो फटाफट ये करके दिखाओ। 3 block connected together by the string and pulled along the horizontal surface, applying of a force 36 newton, what is the tension T2? यहां पर टेंशन की वैल्यू पूछी है, यहां पर टेंशन की वैल्यू पूछी, इस T2 की वैल्यू पूछी है। यहां पर जो फोर्स लग रहा है 36 न्यूटन लग रहा है। सुनो क्या करोगे, तीनों एक साथ चलेगा, हाँ, तो कॉमन एसिलरेशन जो होगा नेट फोर्स 36 बटा इन तीनों का मास 8 1 9 27, 9 27 36, सर एक्सेलरेशन इसमें भी वन मीटर पर सेकंड। यहां पर टेंशन निकालने के लिए क्या इन दोनों को अगर एक बॉडी मान ले तो कोई बुराई है? नहीं, क्योंकि ये दोनों इन दोनों पे इंटरनल फोर्स। तो यहां पे जो T2 होगा, पीछे वाले का मास इंटू एक्सेलरेशन, आठ और एक नौ, नाइन इंटू वन, नाइन न्यूटन का टेंशन होगा, नाइन न्यूटन का टेंशन होगा। क्या आपको यह बात समझ में आया बेटा? क्या आपको यह बात समझ में आया कि नाइन न्यूटन का टेंशन लग रहा होगा? पुल्ली ब्लॉक सिस्टम बहुत आसान होता है, जिसका मास ज्यादा होगा वो नीचे गिरेगा ए एक्सेलरेशन से, उतना ही एक्सेलरेशन से ये ऊपर उठेगा। तो नेट एक्सेलरेशन हो गया M two minus M one by G, tension होता है two M one M two divided by M one plus M two. अगर एक हॉरिजॉन्टल हो एक वर्टिकल हो वो निकाल लेंगे। neet 2020 का सवाल पूछा है, सिक्स के जी फोर के जी, एक्सेलरेशन क्या होगा? अरे भाई सिक्स माइनस फोर बटा सिक्स प्लस फोर इंटू जी की वैल्यू, जी के टर्म्स में ही है, दो और दस, दो और दस मतलब जी बटा पांच। <laughs> भाई ऐसे सवाल आते हैं तो आप गलती ना कर दो, इसलिए देख लो यहां पे चीजें। ये मैंने बताया था अगर ऐसा सिस्टम हो, ऐसा सिस्टम हो, सरफेस आपका क्या है, स्मूथ है, तो इसका ग्रेविटेशनल फोर्स जो एम टू जी होगा वही तो इसको नीचे गिराएगा। हाँ सर, तो एम टू जी बटा M two plus M one ही आएगा एक्सेलरेशन देखो। और इस रस्सी में जो टेंशन होगा वो टेंशन ही इसके एक्सेलरेशन का रीजन है। तो टी बराबर होगा M one into A, M one into A, A की वैल्यू एम टू जी बटा M one plus M two. देखो क्लियर है सर? इस पे तो हमें आता है, इस पे कुछ बढ़िया सवाल करके दिखाओ। आओ, neet 2022 का सवाल है, पढ़ो भाई, अच्छा सवाल है, मजा आएगा, क्लास करने का ना आनंद आ जाएगा। चलिए भाई, तो यहां पे हमारे सारे रामलाल, बाबू जलेला, कलुआ, पिंकिया, सब के सब आनंद लेते हुए, चलो भाई आनंद की अनुभूति, आनंद की अनुभूति करते हैं और ये सवाल का सही जवाब बताते हैं। चलिए भाई साहब, आनंद की अनुभूति हो इसके लिए सवाल दिया गया है, करो, बढ़िया सवाल है, करो, पढ़ो, पढ़ो, मेहनत करना पड़ेगा, मेहनत करना पड़ेगा। सपने बड़े हैं तो संघर्ष कैसे छोटा हो सकता है भाई। चलो ऑप्शन नहीं, क्यों तुक्का मारना था क्या? अरे यार तुक्काबाजी नहीं चलेगा, तुक्काबाजी नहीं चलेगा, नहीं चलेगा, नहीं चलेगा, तुक्काबाजी नहीं चलेगा। करो।
करो करो। System of 10 ball each of mass 2 kg are connected via masses and an unstretchable string. The system allowed to slip over the edge of the smooth table as shown in a figure. Tension in the tension on the string between 7th and 8th ball is when the sixth ball just leaves the table. अब सुनो, छठा बॉल अगर नीचे आ गया तो छठा पांचवा मतलब छह बॉल नीचे है और आपका चार बॉल ऊपर है, तो एसिलरेशन कितना होगा बताओ? एसिलरेशन होगा छह बॉल का मास बारह, तो बारह जी बटा मास टोटल कितना हो जाएगा, तो सर दस दूना बीस, बीस ही आएगा, तो एसिलरेशन आ जाएगा six G by ten, ten से टेन कटेगा मतलब six metre per second square. कितने लोगों को एसिलरेशन पता चल गया? कितने लोगों को एसिलरेशन पता चल गया बताओ? अब कह रहा कि tension between seventh and eighth ball, मान लो ये चार बॉल है, पहला दूसरा तीसरा चौथा पांचवा छठा सातवां आठवां नौवां दसवां, तो आठ और सात, तो सात आठ नौ दस, मतलब यहां पे टेंशन पूछा है, तो यहां पर जो टेंशन होगा इन तीनों को पकड़ के आगे ले जाएगा, तो ये टेंशन बराबर पीछे का मास छह गुना एसिलरेशन छह, तो thirty six newton, thirty six newton is a correct answer, thirty six newton is a correct answer. नहीं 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 नहीं। Hello sir, how are you? I am very bad condition because I am teaching you people and you all people are very full and I am very beautiful. 36। क्या करते थे साजना तुम हमसे दूर रह के, तन्हाई दूर करते थे गुना भाग करके, गुना भाग करके। बताओ वंस मोर। अरे अच्छा सवाल है यार, देख फोटो देख, प्लीज एक्सप्लेन करता हूं। एक दो तीन चार ऊपर है, पांच छह सात आठ नौ दस, ऐसा सिस्टम बनेगा, ऐसा सिस्टम बनेगा। मानता है ये बात? हाँ सर। अब मुझे बता, नीचे वाला जो मास होता है उसी का ग्रेविटेशनल फोर्स नीचे ले जाता है, तो एक दो तीन चार पांच छह, तो छह का टोटल मास हो गया बारह, तो बारह जी बटा टोटल मास ट्वेंटी, ये एसिलरेशन होगा। तो एसिलरेशन हो जाएगा बेटा six G by ten, six G by ten, ten से जी कटेगा सिक्स मीटर पर सेकंड स्क्वायर, ये मानते हो? अब मैंने अभी अभी समझाया है कि यहां से काउंटिंग शुरू किया, पहला बॉल ये दसवां बॉल, तो दसवां नौवां आठवां सातवां, तो सात और आठ के बीच ये टेंशन पूछा है। अब एक बात बताओ कि पीछे वाले जो तीनों होंगे इसको आगे ले जाने वाला काम तो इसी टेंशन करेगा, टी बराबर इसका मास इंटू एसिलरेशन, फ्रिक्शन तो है नहीं, आगे क्यों जाएगा तीनों? तो तीनों का हमें एसिलरेशन पता है, तो तीनों का मास इंटू एसिलरेशन टेंशन होगा। तीन का मास दो दो चार छह, सिक्स गुना ए, ए भी सिक्स आया, six multiply six thirty six newton. आग लगा दो कमेंट बॉक्स में अगर समझ आया हो तो।
हाँ, आग लगा दो कमेंट बॉक्स में। स्यूडो फोर्स हमेशा एसिलरेटेड फ्रेम से ही लगता है। Always acts on a body if we draw FBD from non inertial frame. Pseudo force is a technique to validate laws of motion from non inertial frame of reference. जैसे मान लो ये कार्ट है, अगर ये कार्ट v वेलोसिटी से, कांस्टेंट वेलोसिटी से चल रहा होगा तो वर्टिकल से ये m मास का एंगल जो बनाएगा अल्फा, वो अल्फा होगा जीरो डिग्री। क्यों भाई? कांस्टेंट वेलोसिटी चल रहा है, एसिलरेटेड थोड़ी ना है। हाँ, अगर ये कार्ट एसिलरेटेड होगा, याद करो ये बहुत इंपॉर्टेंट केस है, अगर ये कार्ट एसिलरेटेड होगा ए से तो वर्टिकल से ये बॉब जो एंगल बनाएगा थीटा, वो tan थीटा होगा ए बाई जी, और टेंशन की वैल्यू होगी नीचे वर्टिकल फोर्स mg और पीछे स्यूडो फोर्स ma। Ma कब लगता है? जब आप नॉन इनर्शियल फ्रेम से देखते हैं तभी आप स्यूडो फोर्स लगा सकते हैं। स्यूडो फोर्स हमेशा नहीं लगता है, स्यूडो फोर्स हमेशा नहीं लगता है। नेक्स्ट देखिएगा बेटा, neet 2018 का सवाल है। क्या सवाल पढ़िएगा ध्यान से। A block of mass m is placed on a smooth inclined wedge ABC of the inclination theta. Inclination theta पे जो स्मूथ है वो m मास का ऑब्जेक्ट रख दिया। As shown in a figure, the wedge is given an acceleration a towards the right. इसको acceleration a दिया राइट की तरफ। Then relation between acceleration a and theta for the block to remain stationary. ये ब्लॉक नीचे स्लिप ना करे इसके लिए a की वैल्यू कितनी होनी चाहिए? रटा हुआ है क्या? रटा हुआ है क्या? तो एक बात बताए, आंसर क्या होगा? जी टेन थीटा। बहुत बढ़िया। अच्छा, उस केस में एक और चीज पूछते हैं क्या, कि यहां पर नॉर्मल कितना लग रहा होगा? तो नॉर्मल mg cos theta होता है कि इस सिचुएशन में नॉर्मल mg बटा कॉस थीटा होता है? जल्दी बता। तो याद रखना, अगर g tan theta acceleration हो तो ऑब्जेक्ट स्लिप नहीं करेगा, ऑब्जेक्ट स्लिप नहीं करेगा, और उस केस में नॉर्मल mg बटा कॉस थीटा होता है। अगर मुझे इस ऑब्जेक्ट को फ्री फॉल कराना हो, क्या कराना हो बेटा? फ्री फॉल कराना हो, तो एक्सेलरेशन कितना होना चाहिए बताओ? तो एक्सेलरेशन कितना होना चाहिए? अगर मुझे फ्री फॉल कराना है तो एक्सेलरेशन होना चाहिए जी कॉट थीटा, उस केस में नॉर्मल जीरो हो जाएगा, फ्री फॉल कर जाएगा। और अगर मुझे रेस्ट में रखना है तो जी टेन थीटा एक्सेलरेशन होना चाहिए, नॉर्मल होगा mg by cos theta. Normal क्या होगा भाई? mg by cos theta. एक बात बताओ, ये ब्लॉक है, अगर ऑब्जेक्ट ऊपर जा रहा है, लिफ्ट ऊपर जा रहा है एसिलेशन से, तो इस पर जो नॉर्मल रिएक्शन होगा स्यूडो फोर्स नीचे लगेगा, तो नॉर्मल हो जाएगा m g प्लस ए। इतना तो जानते हो बेटा, इतना तो जानते हो भाई। ये क्या है? The force on the rocket moving with velocity इतना इज इतना, then rate of combustion of the fuel. अरे यार कितना आसान है, देखो ये फोर्स दे दिया एंड वेलोसिटी दे दिया, तो रेट ऑफ कंबशन पूछा, तो force is equal to U into D M by D T तो होता है। अरे यार ऐसे सवाल मत पूछा करो यार, इतने आसान आसान सवाल पूछेगा तो कैसे काम चलेगा। अब चलो JEE मेन 2021 का सवाल कर लेते फटाफट। JEE मेन 2021 का सवाल है, मुझे उम्मीद है कि तुम सही सॉल्व करोगे। पढ़ो सवाल, पढ़ो सवाल।
पढ़ो सवाल, सवाल पढ़ो भैया, सवाल पढ़ो। स्टेटमेंट वन, स्टेटमेंट वन क्या है? Statement one, an elevator can go up और down with uniform speed when its weight balance with the tension of the cable. सही है कि गलत? देखो बेटा, ये लिफ्ट में जो टेंशन होगा केबल का वो एग्जैक्टली इसके वेट के बराबर होगा अगर ये कांस्टेंट वेलोसिटी से, देखो यूनिफॉर्म वेलोसिटी से ऊपर या नीचे जाता है। अगर ऊपर एसिलरेटेड होगा तो टेंशन बढ़ेगा, नीचे एसिलरेटेड होगा तो टेंशन घटेगा। लेकिन, लेकिन अगर कांस्टेंट वेलोसिटी से ऊपर नीचे जाता है तो टी और एमजी के बराबर होगा। Force exerted, force exerted by the floor of the elevator on the foot of the person standing on it more than his weight when the elevator goes down. अरे यार गलत लिख रहा है ये तो, ये फॉल्स है, ये फॉल्स है, ये ट्रू है। तो आंसर क्या जाएगा? Statement one is true but statement two is false. मेरे हिसाब से दूसरा सही होगा। क्या कहती है पब्लिक? पब्लिक क्या कहती है? अरे भाई साहब आग लगा दिया है, आग लगा दिया कमेंट बॉक्स में भाई मेरे। चलो ये करो, ये करो, जेईई मेन का सवाल है, ये कर लोगे तो मुझे कॉन्फिडेंस हो जाएगा कि तुम सीख गए। करो भाई। Block of mass M placed inside the box descending vertically, descending नीचे मतलब नीचे जा रहा है, vertically with acceleration a, descending मतलब नीचे जाना होता है with acceleration a, descends with vertically with acceleration a. The block exert a force equal to one fourth of its weight. Then block exert a force one fourth of its weight on the floor of the box. Then value of A is. कर भैया गलत मत करना, अच्छे से सोच समझ के करना। तो नॉर्मल रिएक्शन को ही अपरेंट वेट कहते हैं, हो जाएगा M G minus M A। और इसने जो बोला है कि जो नॉर्मल है वो वन फोर्थ ऑफ वेट है, तो एम जी बाई फोर हो जाएगा। M G by four is equal to M G minus M A, M A को इधर ले जाओ तो एम ए बराबर हो जाएगा three M G by four, M से एम कटेगा three G by four, third answer. भाई साहब समझ आया कि नहीं आया बताओ? थर्ड आंसर समझ आया कि नहीं आया बताओ? Next, man weight 80 kg on standing on the weight scale of the lift which is moving upward with uniform acceleration इतना, then what will be the resulting? तो कर लोगे, normal reaction is equal to m g plus a होगा। इसकी पूरी आपकी प्रैक्टिस हो गई। Next AIPMT 2004, block of mass M placed on a smooth wedge of inclination theta, the whole system is accelerated horizontally so that block does not slip. अरे भाई साहब नॉर्मल रिएक्शन पूछा है, n बराबर mg by cos theta, n बराबर mg by cos theta, सही है क्या? AIPMT 2005 का सवाल देखिए। A person standing in elevator in which situation find his weight less? Weight less कब होगा? When elevator moves up with constant acceleration, नहीं वेट बढ़ जाएगा। When elevator moves down with constant acceleration, yes. Second, when elevator moves upward with uniform velocity, नहीं। डाउनवर्ड विद यूनिफॉर्म वेलोसिटी, नहीं। क्या इस पे आपकी पीएचडी हो गई बेटा?
इस पे आपकी पीएचडी हो गई कि नहीं हो गई बता दीजिए। ये वाला सवाल देखिए क्या है, देखो सबसे पहले समझना, two block A and B of mass three M and M are connected by the massless string, the whole system suspended by the massless spring as shown in a figure. Then magnitude of acceleration of A and B immediately after the string is cut. सबसे पहले समझो कि ये इक्विलिब्रियम में है। अगर बेटा ये इक्विलिब्रियम में है, अगर बेटा ये इक्विलिब्रियम में है, तो एक बात बताओ सर, क्या नीचे mg फोर्स लगेगा? हाँ सर। क्या यहाँ पे टेंशन टी mg के बराबर होगा? यहाँ पर भी टी नीचे लाएगा, यहाँ पे थ्री एम जी नीचे लाएगा, तो थ्री एम जी और टी की वैल्यू mg, तो स्प्रिंग फोर्स कितना हो जाएगा सर? फोर एम जी। अब जब यहां से तुम इस रस्सी को काटोगे, तो इस रस्सी को काट रहे हो ना, इस स्प्रिंग पे तो कोई फर्क पड़ेगा नहीं इंस्टेंटेनियसली। अगर इस रस्सी को काटोगे तो टेंशन जीरो, अगर ये टेंशन जीरो तो mg तो इस पर लाएगा ग्रेविटेशन, तो ये फ्री फॉल कर जाएगा नीचे जी से, सही सही है। और जब टेंशन जीरो हुआ तो थ्री एम जी तो ग्रेविटेशनल फोर्स लाएगा, ऊपर फोर एम जी, तो नेट फोर्स इस पर कितना आ गया? ऊपर फोर नीचे थ्री, तो four M G minus three M G net force आ जाएगा, बराबर इसका मास है थ्री एम इंटू एसेलरेशन। यहां से four M G minus three M G, M G बटा थ्री एम ए, ए से ए कटेगा, A is equal to G by three, तो ये जी बाई थ्री से ऊपर जाएगा, ये जी से नीचे आएगा, देखोगा जी और दूसरा होगा जी बाई थ्री। क्या ऐसे सवाल में डेटा चेंज करके दे दे तो कर लोगे? क्या ऐसे सवाल में डेटा चेंज करके, एक फर्स्ट आंसर बता रहे हैं बच्चे, ए एंड बी, ओ भाई साहब, ओ भाई साहब, ए ऊपर है, फर्स्ट आंसर आएगा। इस बात का भी ध्यान रखना भाई, किसका पहले पूछा है, तो पूछा ए एंड बी। भाई इसमें जल्दीबाजी में गलत हो जाता है, जल्दीबाजी में गलत हो जाता है, इसका ध्यान रखिएगा बेटा, बहुत अच्छे से इसका ध्यान रखिएगा, नहीं तो जल्दीबाजी में गलत हो जाता है। कांस्टेंट रिलेशन क्या होता है? एक्सेलरेशन इंटू टेंशन का प्रोडक्ट वायर में सेम रहता है, वेलोसिटी इंटू टेंशन का प्रोडक्ट भी वायर में सेम रहता है। उस पर एक सवाल ये पूछ लिया, ए I P M T 2017 का सवाल, ऐसा नहीं कि कोई रैंडम सवाल पूछ रहा हूं मैं। If string is pulled with acceleration 2 metre per second square, then acceleration of the block, इस ब्लॉक का एक्सेलरेशन क्या होगा? देखो यहां पे अगर तुम टेंशन टी मानते हो तो इस वायर में हर जगह टेंशन टी होगा, टी टी, तो यहां कितना होगा सर? Two T. मान लो कि ए एक्सेलरेशन से ऊपर जाता है तो ये टू इंटू टी बराबर यहां पे टू टी इंटू ए आएगा, टू टी से टू टू कट गया, ए बराबर वन मीटर पर सेकंड स्क्वायर, ये आंसर हो जाएगा one metre per second square. Third answer आएगा, थर्ड आंसर आएगा भाई, थर्ड आंसर आएगा भाई। अच्छा ये सवाल देख लीजिए, ऐसे सवाल तो बेटा पूछे जाते हैं। क्या है सवाल?
What velocity of the block when angle between the string and horizontal is 30 degree as shown in a figure. देखो इस रस्सी को मैं कितने स्पीड से खींच रहा हूं, वीपी स्पीड से, इसको मैं वीपी स्पीड से खींच रहा हूं, तो ब्लॉक का स्पीड कितना होगा? सुनो, टेंशन इनटू वेलोसिटी का प्रोडक्ट लेना होता है, तो यहां पे अगर टेंशन तुम टी मानो तो इसका वेलोसिटी का प्रोडक्ट क्या होगा, टी इंटू वीपी बराबर, यहां पे टेंशन रस्सी में टी और वेलोसिटी आगे है, तो इसका डॉट प्रोडक्ट लोगे तो T V cos thirty, T V cos thirty हो जाएगा root three by two, V से सॉरी, ओह सॉरी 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 सॉरी, अरे यार यहां पर इसमें v रहेगा, t से t कटेगा तो vp is equal to हो गया v root three by two. अच्छा ये वेलोसिटी पूछा है, ओके ओके ये वेलोसिटी पूछा है रूट थ्री बाई टू, तो v dash होगा two p by root three, two p by root three, ये आएगा आंसर। फोर्थ आंसर आएगा क्या? फोर्थ आंसर आएगा क्या बेटा? चलो ये करके दिखाओ तो मान जाऊं मैं तुम्हें, चलो ये करके दिखाओ, अब ये करके दिखाओ, गलती मत करना। टेंशन इंटू वेलोसिटी का प्रोडक्ट कांस्टेंट रखना, टेंशन इंटू वेलोसिटी का प्रोडक्ट कांस्टेंट रखना है तुम्हें, टेंशन इंटू वेलोसिटी का प्रोडक्ट कांस्टेंट रखना है तुम्हें, टेंशन इंटू वेलोसिटी का प्रोडक्ट कांस्टेंट रखना है तुम्हें। इधर वेलोसिटी v, अगर मान लो यहां पे टेंशन टी मानते हो तो इसका भी टेंशन टी होगा, इधर तो v से जा रहा है। अब सुनो ध्यान से, ये टी भी बराबर, यहां पे इन दोनों का डॉट प्रोडक्ट लोगे, एंगल तो यहां से थीटा है, तो ये हो जाएगा 90 minus theta, T V sine theta बनेगा ये, ये v डैश मान लो, v डैश साइन थीटा बनेगा ये, टी से टी कटेगा, v dash is equal to v by sine theta आएगा। भाई साहब जान निकल जाता है ये कंसेप्ट समझने में। Fourth is your correct answer, v by sine theta. बच्चों का ना जान निकल जाता है समझने में। तुम जो सही जवाब दे रहे हो ना जिस रफ्तार से, काबिले तारीफ है भैया।